असलाम अलेकम आज मैं आपके साथ अद्रक लसन का पेस्ट बनाना शेयर करूंगी हम इसे बड़े इजीली घर में बना सकते हैं और इसे केमिकल के बगएर ही में फूस कर सकते हैं मैंने 200 ग्राम अद्रक लिया और 200 ग्राम ही लसन लिया दोनों को चीला और इनको एक मिक्स्चर में पेस्ट बना लेंगे पेस्ट बनाने के लिए थोड़ा सा पानी इसलिए अड़ किया ताके मिक्स्चर को चलने में असानी है एक बड़ा अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बन देखिए कितना अच्छा पेस्ट त्यार है अब इसे हम बर्तन में निकाल लेंगे वाव बहुत हुपसूरत पेस्ट त्यार हुआ है जब यह पेस्ट बन जाए तो दो से तीन केबल स्पून हम इसमें कुकिंग अल डालेंगे कुकिंग अल इसका कलर नहीं चेंज होने देगा और प्रिजर्विंग के लिए भी काम आएगा इसको डालने से हम इसी पेस्ट को 15-20 दिन के लिए बड़े अच्छे तरीके से इस्तमाल में ला सकते हैं ना तो इसका कलर चेंज होगा ना कोही टेस्ट में फरक आएगा अपने घर में ऐसे और्गैनिक मसाले जरूर त्यार गिया किजिएगा शुक्रिया प्लीज सब्सक्राइब ओवर चैनल और प्रेस्टा बेल आइकॉन